Everyone, welcome back to my channel. Friends, मैं हूं Vibha और इस चैनल पर स्किन केयर से रिलेटेड होम रेमेडीज मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूं, जो हमारी स्किन एंड हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होम रेमेडी आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होने वाली है।
आज की होते हैं जब
ये आपके फेशियल हेयर को रिमूव करेगी, प्लस आपके चेहरे पर भर भर के ग्लो भी लाएगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। साथ ही फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड मुझे पहली बार देख रहे हैं तो please with bell icon channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि फ्यूचर में भी आप मेरे और इस तरीके के रेमेडीज, होम रेमेडीज देख सकें। सो बिना देरी करते हुए चलिए आइए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी को बनाने के लिए यहाँ सिम फ्लेम पर मैंने रखा है एक छोटा सा पैन और उसमें आधा गिलास के करीब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दूध। उसके बाद फ्रेंड्स, इसमें एक बड़ा चम्मच भर के आप इसमें ऐड कर दीजिएगा शुगर यानी कि चीनी, और साथ ही फ्रेंड्स आधा चम्मच के करीब हम इसमें ऐड करेंगे शहद यानी कि हनी। फ्रेंड्स, ये तीनों चीज़ों को हम सिम फ्लेम पर गैस पे अच्छे से पका लेंगे। इसको हम जब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो हमारा मिक्सचर है बन के आधा ना हो जाए, यानी कि हमें इसे गाढ़ा करना है। फ्रेंड, दूध जो होता है स्किन पर वाइटनिंग का काम करता है, स्किन पर क्लींजिंग का काम करता है, साथ ही स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है। शुगर की हेल्प से फ्रेंड्स हम अपना फेशियल हेयर इजीली रिमूव कर देते हैं, ये रूट से बाल को बाहर निकाल के लाता है। साथ ही फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे वाइट टर्मरिक। यदि आपके पास वाइट टर्मरिक नहीं है तो यहाँ आप किचन हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ी सी ऐड करेंगे। उसके बाद इस मिक्सचर को हिलाते रहेंगे आप अच्छे से और पका लेंगे। तो यहाँ मैंने चार चीज़ें इसमें ऐड की हैं, बता देती हूँ, दूध, हल्दी, चीनी और शहद। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने इस मिक्सचर को अच्छे से पका लिया और अब ये थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लग गया, पहले के कंपैरिजन काफ़ी ज़्यादा घट गया है। तो फ्रेंड्स, बस ये हमारी होम रेमेडी बनके तैयार हो गई है। इसे हमें थोड़ा सा ठंडा कर लेना है और उसके बाद हम इसे गैस पर से उतार लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये मिक्सचर हमारा बनके तैयार हो गया है। इसका अगला स्टेप जो है वो है फ्रेंड्स कि आपको लेना है क्लीन बाउल, उसमें एक बड़ा चम्मच के करीब ऐड करना है गेहूं का आटा। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपके पास गेहूं का आटा नहीं है या फिर आपको सूट नहीं करता है तो आप बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। साथ ही फ्रेंड्स, एक छोटा चम्मच भर के मैं इसमें कॉर्नफ्लोर जो होता है उसे ऐड कर दूंगी। यदि आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये दोनों चीज़ें हम एक बाउल में ले लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, जो ये मिक्सचर हमने बनाया था हल्दी वाला, इसे हम इस बाउल में ऐड कर देंगे। तो थोड़ा सा आप डालेंगे, उसके बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बचे हुए मिक्सचर को आप स्टोर भी कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ ये सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे।
सो फ्रेंड्स,
बहुत ही आसान तरीका है घर की ही चीज़ों से नेचुरल तरीके से अपने चेहरे के अनचाहे बालों से छुटकारा पाने का।
सो फ्रेंड्स, ये जब चीज़ें आप सारे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो उसमें हम एक लास्ट इंग्रेडिएंट और ऐड करेंगे जो कि हमारे फेशियल हेयर की जो रूट्स होती है उन्हें वीक करता है, जो कि है फ्रेंड्स फिटकरी, कि एलम, और ये हम सभी के घर में ज़रूर होती है।
यानी
सो फ्रेंड्स, फिटकरी को आप चाहें तो पाउडर बनाकर स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसे पाउडर बना के आधा चम्मच के करीब मैं इसमें ऐड कर दूंगी। उसके बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिटकरी बहुत आसानी से इस रेमेडी में मिक्स हो जाती है। फ्रेंड्स, फिटकरी में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं जो कि हमारे चेहरे पर होने वाले दानों को कंट्रोल करता है। ये हमारे चेहरे पर ग्लो भी लेके आता है और फेशियल हेयर की रूट्स को बहुत ज़्यादा वीक करता है, जिसकी वजह से आपकी हेयर ग्रोथ दोबारा जल्दी नहीं आती है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये बहुत ही कमाल की होम रेमेडी आपकी बनके तैयार होगी घर की ही चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा आसानी से। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको फेस पर कैसे अप्लाई करना है जिससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिले, तो उसके लिए फ्रेंड्स जब आप इस रेमेडी को अपने पूरे चेहरे पर लगाएंगे तो उससे पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेंगे। ब्रश या फिंगर की हेल्प से इस रेमेडी को आप अपने पूरे चेहरे पर अच्छे से लगा सकते हैं। यदि आपको अपने सिर्फ upper lips रिमूव करने हैं तो आप इसे अपने upper lips वाले जो एरिया है वहाँ पर लगा सकते हैं, और यदि आपको बॉडी के किसी और पार्ट का भी हेयर रिमूव करना है तो वहां पर भी इस रेमेडी को अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी की खास बात यह है कि आप इस होम रेमेडी को एज अ ग्लोइंग पैक की तरह भी अपने चेहरे पर अप्लाई कर सकते हैं। ये होम रेमेडी आपके चेहरे पे से अनचाहे बालों को तो दूर करती ही है, साथ ही आपके चेहरे पर ग्लो लेके आती है। आपके चेहरे पर यदि दाग धब्बे बहुत ज़्यादा है, पिगमेंटेशन है, तो उसे भी ये लाइटन अप करती है, स्किन को बहुत ज़्यादा टाइटन अप करती है एंड ब्राइट बनाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ आज मैं आपको इसे पूरा फेस पर अपना अप्लाई करके दिखा रही हूँ, क्योंकि मैं इस रेमेडी को एज अ ग्लोइंग पैक की तरह भी ट्राई करूंगी और फेशियल हेयर रिमूव कैसे करने हैं वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, टीनेजर्स के लिए तो ये होम रेमेडी एकदम बेस्ट है। वो पार्लर नहीं जा पाते हैं, वैक्सिंग कराने से डरते हैं, तो ऐसे में फ्रेंड्स इस तरीके का पैक से यदि आप चाहें तो अपना फेशियल हेयर रिमूव कर सकते हैं, अपनी स्किन को हेल्दी भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ्रेंड्स थिक लेयर में इस पूरी होम रेमेडी को मैंने अपने चेहरे पर लगा लिया है और हम इसे फ्रेंड्स दस मिनट के लिए अपने चेहरे पर छोड़ देंगे सूखने के लिए। आप देख सकते हैं कि ये ड्राई हो गया है। जब आपको फेशियल हेयर रिमूव करना है तो आप स्किन को टाइट करके अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरीके से रब करेंगे, इस पैक को निकालेंगे तो आप देखेंगे कि पैक के साथ आपका जो फेशियल हेयर है वो रूट से निकल के बाहर आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से रब करते हुए ही आप पूरे फेस का इस पैक को रिमूव करेंगे तो आपका फुल फेस का जो फेशियल हेयर है वो रिमूव इजीली हो जाएगा। इस रेमेडी को निकालने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी, लेकिन बाहर की वैक्सिंग थ्रेडिंग के कंपैरिजन ये होम रेमेडी आपको पेन नहीं देगी और बहुत ही आसान तरीके से आप घर की चीज़ों से ही अपना फेशियल हेयर से छुटकारा पा सकते हैं। तो रब करते हुए आप इस पूरे पैक को रिमूव करेंगे जिससे कि आपका फेशियल हेयर रिमूव हो जाएगा। ये रेमेडी आपके चेहरे पर ग्लो लाएगी, आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बनाएगी। यदि आपको ब्लैक हेड व्हाइट हेड्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उसे भी ये दूर करती है, आपकी स्किन टेक्सचर को बहुत ज़्यादा स्मूथ बनाती है। यदि आप इस रेमेडी को एज अ ग्लोइंग पैक की तरह ही इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इस पैक को लगाने के पाँच मिनट बाद अपना फेस वॉश नॉर्मल पानी से धो सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, जब आप इसे फेशियल हेयर रिमूवर की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो आप रब करते हुए ही इस पैक को इस तरीके से निकालेंगे, तभी आपका फेस का जो हेयर है फेशियल हेयर वो रिमूव होगा। सो फ्रेंड्स, ये होम रेमेडी है, इसमें किसी तरीके का केमिकल नहीं है। तो जो हमारा हेयर जो रोआ होता है वो हल्का होता है, वो तो तुरंत फ्रेंड्स पैक इस तरीके से रिमूव करते तुरंत ही निकल जाता है। लेकिन फ्रेंड्स कई बार क्या होता है, हमारा फेशियल हेयर जो होता है वो बहुत टाइट होता है तो आसानी से नहीं निकलता है। तो उसके लिए हमें इस रेमेडी को कम से कम एक वीक में दो से तीन बार ट्राई करेंगे तो हमारा टाइट बाल जो होता है वो भी इजीली रिमूव हो जाता है और दोबारा जल्दी लौट के नहीं आता है। तो फ्रेंड्स वैक्सिंग कराने से क्या होता है कि हमारी हेयर ग्रोथ बहुत जल्दी जल्दी आने लगती है, लेकिन आप इस तरीके की होम रेमेडी ट्राई करेंगे तो आपकी हेयर ग्रोथ को ये होम रेमेडी स्लो डाउन करती है, क्योंकि इस रेमेडी में जो हमने चीज़ें ऐड की हैं वो आपकी हेयर की जो रूट्स होती है उन्हें वीक करती है। सो फ्रेंड्स यहाँ मैंने पूरा पैक निकाल लिया है, नॉर्मल पानी से मैंने अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लिया है। फ्रेंड्स जब वॉश कर लेंगे तो उसके बाद स्किन को ड्राई करने के बाद आप स्किन को
मॉइस्चराइज करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो आप कोई भी अपना फेवरेट मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैं एलोवेरा जेल जो है उसे अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई करूंगी, हल्की सी मसाज करूंगी और स्किन पर ऐसे ही लगा रहने दूंगी। इस होम रेमेडी को यदि फ्रेंड्स आप रात में ट्राई कर रहे हैं तो एलोवेरा जेल आप अपने फेस पर ऐसे ही लगा रहने दीजिए, या फिर आप इसे डे में करने और आपको कहीं बाहर जाना है तो आप सनस्क्रीन लोशन लगाकर अपना बाहर जा सकते हैं। सो फ्रेंड्स इस तरीके से आप घर की चीज़ों से ही बहुत ही आसान तरीके से स्किन को बिना किसी साइड इफेक्ट पहुंचाए फेशियल हेयर से छुटकारा पा सकते हैं, अपनी स्किन को हेल्दी रख सकते हैं, अपनी स्किन को फर्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चेहरे का ग्लो आप सभी के सामने है, फेशियल हेयर भी रिमूव हो गए, स्किन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मुझे नजर आ रही है, स्किन काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो गई है। आई थिंक आपको कैमरे में अच्छे से विजिबल नहीं हो पा रहा होगा, लेकिन जब आप इस रेमेडी को ट्राई करेंगे तभी आप इसके बेनिफिट्स जान पाएंगे। सो आई होप फ्रेंड्स आज की ये होम रेमेडी आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। सो वीडियो को यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ज़रूरतमंदों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा एंड इसके रिजल्ट आपको कैसे मिले हैं ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, इस तरीके की रेमेडीज देखना पसंद करते हैं तो प्लीज़ चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।